नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चेर परिशेत दोस्तु पस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बहद ही महतोपूर्ण जानकारी को ले करके जिहां आज हम सभी एक ऐसे पोधे के बारे में जानेंगे जिसका हरे कंग दवा के रूप में प्रियोक किया जाता है जिहां ये पौधा हर जगह देखने को मिल जाता है लेकिन इसके उपयोग की जानकारी कम लोगों को है तो यहां हम आपको इसके प्रयोग की जानकारी बता रहे हैं आक अर्क के पौधे शुश्क उसर और उची भूमी में प्रायः सभी जगह देखने को मिल जाते हैं इस वनस्पति के विश्य में साधारन समाज में यह भ्रांती फैली हुई है कि आग का पोधा विशैला होता है तथा यह मनुष्य के लिए घातक है इसमें किंचित सत्य जरूर है क्योंकि आईरवेद संहिताओं में भी इसकी गर्णा उप विश्यों में की गई है यदि इसका सिवन अधिक मात में योग्य तरीके से चतुर वैद्य की निगरानी में किया जाए तो अनेक रोगों में इससे बड़ा फायदा होता है इसका हर अंगदवा है हर भाग उप्योगी है एवं यह सुर्य के समान तिक्ष तेजस्वी और पारे के समान उत्तम तथा दिव्य रसायन धर्मा है पादार, मंदार, आक, अरक भी कहते हैं इसका वरिक्ष छोटा और छटादार होता है पत्ते बरगत के पत्तों के समान होते हैं हरे सफेदी लिए पत्ते पकने पर पीले रंग के हो जाते हैं इसका फूल सफेद छोटा छटादार होता है फूल पर रंगीन चित्तियां होती फल आम के समान होता है, जिन में रुई होती है, आग की शाखाओं में दूध निकलता है, यह दूध विश्च का काम कर देता है, आग गर्मी के दिनों में रेतिली भूमी पर होता है, चो मासे में पानी बरसने पर सुख जाता है, अब आज़ के सकतने, पद्भूत लावबये सटा कर मोजा पहन लें सुबह और पूरा दिन रहने दें रात में सोते समय निकाल दें एक सपता में आपका शुगर लेवल समान्य हो जाएगा साथ ही बाहर निकला हुआ पेट भी कम हो जाएगा आग का हर अंग दवा है हर भाग उपयोगी है यह सुर्य के समान तिक्षन ते तेल में जलाकर अंडकोश की सूजन पर बादने से सूजन दूर हो जाती है तथा कड़वे तेल में पत्तों को जलाकर गर्मी के घाव पर लगाने से घाव अच्छा हो जाता है इसके कुमल पत्तों के धुए से बवासीर शांत होती है आग के पत्तों को गर्म करके बादने से चोट अच्छी हो जाती है सूजन दूर हो जाती है आग की जड़ के चुण में काली मिर्च पीस कर मिला लें और छोटी छोटी गोलियां बना कर खाने से खासी दूर हो जाती है आग की जड़ के राख में करुआ तेल मिला कर लगाने से खुजली अच्छी हो जाती है आग क का पत्ता और डंठल पानी में डाल कर रखें उसी पानी से आप दस्त लें तो बवासीर अच्छी हो जाती है आग की जड़ का चून गर्म पानी के साथ सेवन करने से उपदंश यानि की गर्मी रोग अच्छा हो जाता है उपदंश के घाव पर भी आग का चून छिड़कना छहिए आखी के काले से घाव को धोना चाहिए आग की जड़ को पानी में घिस कर लगाने से ना खुम के रोग अच्छे हो जाते हैं आग की जड़ छाया में सुखा कर पीस लें और उसमें गुड मिलाकर खाने से शीत ज्वर शांत हो जाता है आग की जड़ दो सेर लेकर उसको चार सेर पानी में पका लें जब आधा पानी रह जाए तब जड़ निकाल लें और पानी में दो सेर गेहूं छोड़ें जब जल नहीं रहे तब सुखा कर उन गेहूं का आटा पीश कर पाउ भर आटा की बाटी या रोटी भना कर उसमें गूड और घी मिला कर प्रती दिन खाने से गठिया बाद दूर होती है बहुत दिन की गठिया 21 दिन में अच्छी हो जाती है आग का दूध पाउं के अंगुठे पर लगाने से दुखती हुई आँख अच्छी हो जाती है बवासीर के मसो पर लगाने से मस से चले जाते हैं बर्रे काटे में लगाने से दर्द नहीं होता चोट पर लगाने से चोट शांत हो जाती है जहांके बाल उड़ गए हों वहाँ पर आख का दूध लगाने से बाल उगाते हैं लेकिन ध्यान रहे इसका दूध आख में नहीं जाना चाहिए वरना आखें खराब हो जाते हैं हमने जो ये आपको उपाए बताए वो आप साउधानी से करें क्योंकि हम बताए जितना ही ये कारगर होता है उतना ही इसका साईड इफेक्ट भी है यानि कि अगर आपने सही धंग से नहीं इस्तेमाल किया तो आपको नुकसान भी हो सकता है इसलिए बहुत साउधानी के साथ ही इसका पर्योग करें तो आपके लिए बेहत लाफकारी और शद्ध सावित होगी है तो दोस्तों ये थे आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए अगले एपिसोड में हम आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहत ही महतोपून जानकारी को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों